स्वागत थे आपका सिवेसी गुरु यूट्यूट चानल पर और मैं सिवेसी गूरु स्वागत करता हूं आपका अपनी यूट्यूब चानल पर तो जैसा कि मैं जानता हूँ और आप भी जानता है कि हम लोड क्या पढ़ रहें थे फोटो ऐलेक्टिक एफड्रिक फड़र्या थे जहां पर हमने कुछ कंपूज़न कीना थे या कुछ अपर विए थे ते इस तरीके से फोटो ऐलेक्टिक के चीजे होती है जब मेटल से स्ट और इस बैटल में हम क्या करते हैं मतलब को इस पर डालते हैं तो जो चीशन है यह जैसे ब्लेक बॉडी है वो हर्व्रिक्वेंसी को एक्सेट करता है और हर्व्रिक्वेंसी को क्या करता है एकrator करता है नहीं है तो निकलना बढ़ा जाता है जो पर तो हैं उतने तेजी से निकलता है और यह जांए कि एक ऐसे स्पीड से दिख लेगा मैंट अगर कुछ ऐसे स्पीड होती है जिस पर एलेक्ट्रों की स्पीड बहुत कम ब्रक्रों निकलता ही रहे है तो यह जानता है कि रॉकेट को इस पेस में जाने के लिए 11.2 km per second की स्पीड चाहिए अगर उससे कम की स्पीड रहीगी तो जो अर्थ की ऑर्डिट उसको छोड़ नहीं पाईगा लेकिन अगर उसको छोड़ना है तो यह 11.2 km per second की स्पीड चाहिए उसी तरीके से इस बैटल ने अगर बैटल के सर्फेस को छोड़ना है और एलेक्ट्रों का एमिशन टूरंद होना है जैसे ही रे उस पे जाए तो हमें कुछ मिनिममम फ्रिक्वेंसी टाइक करनी पड़ेगी कि उस फ्रिक्वेंसी से अगर मेरी रे की फ्रिक्वेंसी एलेक्ट्रमेटिक रेडेशन की फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है तो मेरा ए मेरी भीफंस से जानते हैं बिकों-攻द से Cameron से देनोट करते हैं मेरी क्या है भी नुट है अब इनिमुम क्रेंसी हमफे टालते हैं फीन हम डालोत है मेरा अलिक्तर्न निकले गए निगे अब यह भी हम जानते हैं हमने पढ़ चुके हैं फर्मुला वेगड़ा कि क्या पढ़ा है है हम फर्मुला में कि whenever the electromagnetic radiation whenever the electromagnetic radiation strikes the metal it receives the energy energy packets की रूप में और वो energy किती ही हमने क्या पढ़ा था यह पढ़ा था E equal H V जहां पे H क्या था plan constant क्या था plan constant इसकी value 6.6 करके कुछ एक है यह हम जाता है अब जब यह minimum मान लीजे कि हमारा जो radiation है electromagnetic radiation जिसके पास frequency क्या है V नौट तो जब यह strike करेगा metal पे तो कितने energy packets के साथ करेगा लगभण H V नौट के साथ करेगा ठीक है इतना समझ में आता है अब let us suppose कि जो मेरा frequency अब strike कर रहा है वो V है और वो V नौट से जादा है ठीक है उसकी speed V है और वो V नौट से जादा है तो अब energy जब इसका energy कितना होगा अब आगर हम यह देखें कि ही नौट क्या है frequency कम है वी क्या है frequency ज्यादा है अगर हम H V minus H V करते हैं तो क्या हम को H V क्या है energy H V not क्या है energy at frequency V not H V क्या है frequency add up मतलब energy add a frequency V ठीक है अगर इन दोनों को minus करते तो मेरी kinetic energy नहीं पता चल जाएगी मुझे लगता है पता चल जाएगी क्योंकि इनर्जी है क्या इनर्जी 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 पैकर्स के रूप में है और यह भी हम जासे जितनी energy हम metal को देंगे उटनी speed से बहार नेकलेगा मतलब कि जो metal से electron निकलने की speed है वह भी इतनी होगी इतना होगा इतना समझ रहा है अगर हम यह कहें कि इनर्जी इनर्जी फाइनल जो भी kinetic energy वह जाएगी मेरी ठीक है क्योंकि वी नॉट से पहले तो कोई electron निकलना नहीं और वी नॉट के बाद ही electron निकलना है तो वी से वी के बीच में kinetic energy होई होगी यह हम यहां से पा सकते हैं मालू कर सकते हैं तो यहां से क्या जाएगा hb-0 minus hb is equal to half into me into e का this point चीक है अब यहां पे बी अलग है और यह बी अलग है इसको हम क्या करते हैं वी एस्ट नॉट करते हैं और जो frequency वाला भी है वो भी यह है कि अब थोड़ा सख्यान देने की दरोर है कि अगर इसको अच्छे से लिखे इसको जो है हम यहां पर अच्छे से लिखे हैं क्या है का अच्छी नॉट इक्वल टू एक्वल टू एक्वी प्लस वन वाइटू एम ए वी एसको इसट इसफायर ठीक है वो जब तक में कोई अलग नोटेशन दिया हो लेकिन इसके लिखना हूँ कि जो मैं ने पढ़ाया उसमें आपको पन्फियूजन हो तो यहां पे अब क्या के एक में क्या है कि यह अब करता है हमने पर उसे पढ़ा हुआ है नहीं पढ़ा तो पढ़ेंगे लेकिन टैन पर पढ़े होता है कि कानीटिंस एलेक्रण को एक्प्रेस कर रा है जब हो मैं बाहर टेकलेगा अगर हम इसको combine करते हैं और यह कहें कि भाई कितना difference in metal की कितना kinetic energy से बाहर निकला है तो जो electron metal से बाहर निकलेगा वी नोट के उपर अगर frequency रहते हैं तो उसकी value 1 by 2 into mv into vs square यह आप लोग यार रखेएगा क्योंकि यह numerical में बहुत होता है और बहुत जाला important है ठीक है चलिए अब आगे हम कुछ concept जानते हैं या कि electron निकलता करते किस तरीके से मैंने पिछले बारे बताया था लेकिन मैं उसको बताता हूं किस तरीके से electron निकलता है तो चलिए समझते हैं कि किस तरीके से electron निकलता है यह जानना जोड़ी है तो यह जाते हैं मैटल का हम सब मुझाते हैं और मैटल की प्रपर्टी होती है कि electrons उस पे आसानी से निकल जाता है ठीक है मैटल को ही चाहिए अलमुडियम हो चाहिए कोप और वही सब मैटल से हैं यह सब को हम वायर भी की उस करते हैं कि जैसे हम सप्लाइए अचानक अब क्या करना है कि अब इसको मैटल में अब तक क्या है मैटल में इसको मैटल में इसको कि इस पे जो है मैटल पे यह पूरा एलेक्ट्रॉन से भड़ा हुआ है यह जो अब ही देख रहे हैं यह कुछ ही बलकी एलेक्ट्रॉन अब क्या होता है कि जैसे ही कुई रे आती है जैसे ही कोई बेही है कि आड़ेक्ट्र Chi मैंडिक रिएर पी और टकड़ाती है तो होता ऐा है पार्टिक्लर फ्रिकवेंसी निशा पार्टिक्लों 24 टकड्राईगी ठीक है जो इहाँ पर आउटर मोश्ट एलेक्रों रहेंगे उनको क्या करेंगी इनर्जी ट्रांसफर करते हैं अब यह जो रहें है यह जाना मोशन करने लगें जाना मोशन करने लगेंगे जैसे की रहत पर सरना मता है तो जू मेना एलेक्ट्रों जो है घूंता है इस पर्टल फिक्स ओर्ट है और यह आगे सच भी होगा लेकिन उनका एक्स्मेरेशन करने तरीका गलत है कि उद्ध का तो तो उनका तो रहें जो बहुता है जैसे ही इसको इनर्जी पर आप देख एक अब क्या है जैसे ही इनर्जी इसको दिया अब क्या करेंगे जैसे ही इसकी इनर्जी जैसे ही इसकी इनर्जी यह कर सकते है कि जैसे ही बीनोट की बात करते हैं जो अक़र्षकेंशी만 इस रजाई एकॉयर्षक मिमेंटनीय यहां के स्ट्राइक करेंगे यह electron emit होना सुर्ण हो जाएगा मतला कि इसको इतना energy बिल जाएगा कि यह metal के surface से emit हो सके और emit होने के बाद यागे जहां भी इसको जाला हो electron एक series में चलते जाएगा तो इस तरीके से यह मेरा electromagnetic radiation काम करता है जहां पर जैसे ही कोई भी ray आती है जैसे ही कोई रहाती है electrons पर गिरती है उसको energize करती है minimum frequency से जैसी मेरा radiation का frequency अगर पर होता है तो भेडा क्या करना सुरू हो जाएगा energy radiate मतलब कि electrons emit करना सुरू हो जाएगा जो की photoelectric effect को डर्शाता है और यह application पता है आपको कहाँ होता है चाहे आप solar panel ले ले ठीक है और चाहे solar की कोई भी चीज़ ले ठीक है लाइफाई यह का गया है लाइफाई भी आप जानते हैं ठीक है उसी तरीके से बहुत सारी ऐसे चीज़ें जहां पर light का use होता है ठीक है जैसे आपका laser beam है जैसे आपका infrared है एक्स रे है गावारे है यह सारी चीज़ें क्या है यह सारी चीज़ें इसी चीज़ें संबने से कुछ चीज़ें का अलग use application होता है और कुछ चीज़ें का electric city cell application होता है अगर हम बात करें इसका main application जो है photo voltage cell जो की हमारा च्छब पर लगाओ होता है जहां से जीये कह सकते हैं उसको इसको आम हाता में कहते हैं जहां पर सुरस की किर्ण तक राती है जिससे एनर्जी जनरेट होता है और उसे हम बैक्री भी स्टोर करते हैं ठीक है तो यह सबसे बड़ा अप्लिकेशन है फोटो एलेक्रिक एपट का और आने वाले समय में इसको अगर हम उसको जल्ड़ेटर शोर्स अप्रिक करते हैं आने वाले समय में यह एक बहुत बड़ा अल्टरनेटिव सोर्स अफ इनर्जी बनने वाला है क्योंकि हमारा जो कोईला है तेर्स आफ से असी नभी साल का और बचा है तो कि हम आप अल्रेटर साल यूज कर सुके हैं और अस्ती नभी साल और बचा है उसके अलावा हमारा कोईले का भंडार कोल हमारा जो फोल माइस है उसारी चीजा खत्म होने वाले आगे आने वाले हमारे फ्यूचर में अल्टरनेटिव सोर्स अफ इनर्जी ही एक बहुत बड़ी ऐसी करांती है अगर हम उसको जल्दी से अपना लें तो बहतार होगा नहीं अपनाएंगे तो हमें बहुत बड़ी इनर्जी क्राइस से जुझना पड़ेगा जो कि आने वाले 5-10 सालों में सुरू हो जाएगी वैसे भी पूरे विश्व में इनर्जी लेवल का यह कर सकते ही इनर्जी क्राइस को लेकर बहुत हमार अब अगले वीडियो में इसका नम्रेकल कराऊंगा उसके बाद आगे की बात करूंगा जहां पर आपको पुरे स्टर्चिर बता है किस तरीके से उन नुकलेस के आरूंड घूमता है इसकी फॉर्म में गूमता यह बता था कि घूम रहा होगा निवर्स के चारवड लेकिन वो अलग अलग ओर्विट में अलग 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 श् तो चलिए आज तक के लिए नमस्कार और हाँ इस चानल को लाइक सब्सक्राइब शेयर अवश्रे कर दिएगा जितना आप करेंगे उतना बहतर है वो क्योंकि उतने तरीके से उतने अच्छे तरीके से मैं आप सभी का कॉंसेट क्लियर करता हूं चलिए तक के लिए नमस्कार करते हैं